दोस्तों नमस्कार, Profit guru चैनल में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आप लोग देख रहे होंगे मार्केट CRASH हो रहा है। अब CRASH हो रहा है तो ये बड़ी बात नहीं है, ठीक है। मार्केट पहले भी CRASH हुआ है, अभी भी CRASH हो रहा है, आगे भी CRASH होगा, कभी-कभी करेक्शन आ जाता है, ठीक है, आप किसी प्रकार से भी मान के चल सकते हो। तो इसी बीच बहुत सारे पर्सनल मैसेज देखने को मिले, कमेंट देखने को मिले कि सर इस गिरते बाजार में हमें कुछ अच्छे स्टॉक की लिस्ट बता दीजिए, ठीक है। तो पूरे दोस्तों मैंने दस स्टॉक की लिस्ट लाया हूं जिसमें सबकी हेल्प यहां पर हो जाएगी। बिंदास जाइए, इसमें जाके इन्वेस्टमेंट कर दीजिए, आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छा मोमेंटम जनरेट करने वाले ये मान सकते हो कंपनी या स्टॉक है, ठीक है। आप भी देखोगे तो आपको भी लगेगा कि हाँ इनमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, ठीक है। तो चलिए फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं यही बोलूँगा कि दोस्तों Profit guru की क्लास को अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाके फटाफट से सब्सक्राइब कर दीजिए। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, क्योंकि यहाँ पर कल भी एक बड़ा सा वीडियो आने वाला है टेक्निकल फंडामेंटल एनालिसिस वाला। देन जो लास्ट सैटरडे और संडे हमने दो वीडियो अपडेट किए थे, भरपूर उसमें दोस्तों ट्रेडर्स ने पैसा कमाया होगा, ठीक है। अभी भी आप देख सकते हो, अभी भी आपको लिए, आपके लिए बहुत ही वहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ें देखने को मिलेगी, ठीक है। तो जाइए Profit guru की क्लास को विजिट कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों हम चलते हैं डायरेक्टली अब मार्केट को सबसे पहले देखने। तो मार्केट ने बावन बिक का हाई जो था दोस्तों अभी हाल फिलहाल में लगाया था, ठीक है, पंद्रह हज़ार छः सौ, पंद्रह हज़ार नौ सौ बानवे रुपये का, ठीक है। और कंटिन्यूसली मार्केट वहां से गिर गिर के कहां तक आ गया, पंद्रह हज़ार पाँच सौ अठहत्तर रुपये, मतलब ऑलमोस्ट मान सकते हो चार सौ पॉइंट गिर चुका है। अब आप बावन बिक का लो देख सकते हो, बावन बिक का लो क्या है, दस हज़ार सात सौ नब्बे, इससे नीचे तक भी मार्केट गया था सात हज़ार पाँच सौ तक भी, ठीक है। देन रिकवरी में दोस्तों सबसे ज़्यादा साथ है ना इन दस ही स्टॉक ने दिया है मार्केट को, ठीक है। तो अभी देखिए चार सौ पॉइंट अगर मार्केट यहाँ से और भी रिकवरी करता है ना तो ये स्टॉक भी शानदार रिकवरी करेंगे। सोलह हज़ार मार्केट कूदेगा तो ये और बूम होंगे, बीस हज़ार मार्केट कूदेगा तो और ये, मतलब दोस्तों कितना भी करेक्शन आ जाए आप लोगों को इन SHARE को कभी भी बेचना नहीं है, इनमें और बाइंग करते जाना है, सीधी बात अगर मैं बोलूँ तो, ठीक है। तो समझ में आ गया होगा अब यहाँ पर आप लोगों को ये लॉजिक, ठीक है। तो चलिए अब चलते हैं सबसे फर्स्ट स्टॉक के ऊपर।
की गिरावट आज की डेट में आप लोगों को देखने को मिल रही है, ठीक है। चौदह सौ छियानवे रुपये के आसपास क्लोज हुआ है। मोमेंटम आगे आप लोगों को बहुत शानदार इस कंपनी के अंदर मिलने वाला है, क्योंकि कंपनी मार्केट में अभी ही लिस्ट हुई है। ओवरऑल का परफॉर्मेंस देखेंगे तो देखिए कंपनी मार्च में लिस्ट हुई है और जब से अभी तक अगर आप देखेंगे इसका बावन बिक का हाई और बावन बिक का लो तो बहुत इंटरेस्टिंग देखने को मिल रहा है, यहाँ पर आप देख सकते हो। तो जरूर दोस्तों एम तार टेक्नोलॉजी को अपने नज़र में रख के चल सकते हो। प्रॉपर देखिए मेरा काम है अपडेट करना, मैं अपडेट कर रहा हूँ क्योंकि मुझे ये अच्छी कंपनी लगती है, ठीक है। आपके ऊपर भी आपका काम है कि आप भी इसमें फंडामेंटल एनालिसिस करें, टेक्निकल एनालिसिस करें, ठीक है। आपके जो भी ब्रोकर है या फाइनेंशियल एडवाइजर है उनसे कंसल्ट करें, देन उसके बाद समझ में आता है तो ही इन्वेस्टमेंट करें, अदरवाइज नहीं करें। सबसे पहले मैं ये बोला, उसके बाद कंपनी का नाम देखिएगा, ठीक है। कंपनी का प्राइस बिल्कुल भी मत देखिएगा, इसका नाम देखिएगा और मार्केट में जाके देखिएगा कि इसके नाम की कितनी वैल्यू है, ठीक है। ये चीज़ मैं अभी फर्स्ट स्टॉक के ऊपर ही बता रहा हूँ, ठीक है। अब चलते हैं सेकंड स्टॉक पे, सेम प्रोसेस सेकंड स्टॉक की भी वही देखने को मिलेगी। में तीन परसेंट की गिरावट, मार्केट CRASH हुआ, स्टॉक भी हुआ, लगभग दो हज़ार अट्ठावन रुपये के आसपास स्टॉक आ चुका है। अगर मैं इसका बावन बिक का हाई और बावन बिक का लो बताता हूँ, बहुत ही इंटरेस्टिंग है, आप यहाँ पर नीचे देख सकते हो, ठीक है। कंपनी मार्केट में अभी ही आई है, आप देखोगे तो कब आई है, सितंबर 2020 से, ठीक है। और अभी तक लगभग दोस्तों लिस्टिंग होने के बाद से ही स्टॉक में करीबन 119% का रिटर्न मिल चुका है अपने शेयर होल्डर को। तो अब आप इस कंपनी को आगे भी इग्नोर नहीं कर सकते हो, जिसका नाम है Route Mobile Limited. Proper study करिए, ठीक है। कंपनी का नाम क्या है मार्केट में वो जानिए, वैल्यू क्या है कंपनी की वो जानिए, प्राइस को बिल्कुल मत देखिए, ठीक है। सेकंड कंपनी आप लोगों के लिए ये है। थर्ड कंपनी पे आप चलते हैं। और बावन बिक का लो, बहुत ही इंटरेस्टिंग, ठीक है। इसको भी आप इग्नोर इग्नोर नहीं कर सकते। लास्ट एक साल का परफॉर्मेंस देखिए, लगभग 135% का रिटर्न, ठीक है। और ओवरऑल का परफॉर्मेंस देखिए, मार्केट में कंपनी 2016 से आई हुई है दोस्तों और लगभग 290% का यहाँ पर मोमेंटम करके खड़े हुई है, ठीक है। L N T technology service limited, जिसे हम एल टी टी एस के नाम से भी जानते हैं, बहुत ही शानदार इसने अपने क्वार्टर फर्स्ट के नंबर भी पेश किए हैं, वो भी आप टेक्निकल फंडामेंटल एनालिसिस में देख के चल सकते हो।
देखिए कितना इंटरेस्टिंग दिख रहा है, बावन वीक का लो भी इसका देखिए बहुत ही इंटरेस्टिंग देखने को मिल रहा है, ठीक है। इसका ओवरऑल का अगर परफॉर्मेंस आप देखेंगे तो देखिए लगभग 520 परसेंट का स्टॉक ने मोमेंटम किया हुआ है मार्केट में, ठीक है। कब तक, कब से किया हुआ है? कंपनी मार्केट में 2016 से है आई हुई है, ठीक है। तो इस कंपनी को अभी आप बिल्कुल इग्नोर नहीं कर सकते हो, ठीक है। ये आप लोगों के लिए फोर्थ कंपनी हो गई, क्योंकि ये आने वाले दिनों में ना बहुत ही शानदार मोमेंटम आप लोगों को देने वाली है। अभी जितनी भी कंपनी, मतलब ये दसों कंपनी आप लोगों को बता रहा हूँ, बहुत इंटरेस्टिंग है आने वाले दिनों के लिए। देखिए आठ सौ बानवे रुपये का है, बावन बिग का हाई देखिए पैंतालीस सौ पचहत्तर रुपये का है। लास्ट एक साल में देखिए स्टॉक में लगभग साढ़े तीन सौ परसेंट का मूवमेंट हुआ है, ठीक है। और ओवरऑल का परफॉर्मेंस देखेंगे दोस्तों तो कंपनी मार्केट में बहुत पुरानी है और लगभग वो ग्यारह हज़ार आठ सौ अस्सी परसेंट का मोमेंटम करके खड़ी हुई है। तो अब ऐसी कंपनी को अगर आप इग्नोर करोगे तो ऐसा प्रॉफिट भी तो आपको इग्नोर करके जाएगा दोस्तों। तो जिसके लिए मैं यही बोल रहा हूँ, चाहे दो SHARE ले लो चाहे एक SHARE ले लो, कोई दिक्कत आप लोगों को नहीं होने वाली, क्योंकि प्रॉफिट इनमें ही आप लोगों को बहुत अच्छा मिल जाएगा, ठीक है। तो ये दिग्गज फिफ्थ कंपनी है आप लोगों के लिए। अब चलते हैं हम सिक्स्थ कंपनी के ऊपर। आप देखेंगे तो अठारह सौ अस्सी रुपये का इसका बावन बिक का लो है, बावन बिक का हाई देखिएगा तो छियालीस सौ तिरसठ रुपये का देखने को मिल रहा है। लास्ट एक साल का परफॉर्मेंस देखेंगे तो लगभग 125 से 126 परसेंट का रिटर्न, ठीक है। और ओवरऑल का परफॉर्मेंस देखेंगे तो मार्केट में कंपनी 2020 से नहीं दोस्तों पहले से है, क्योंकि इस कंपनी का जो नाम था ना पहले वो था एनआईटी टेक्नोलॉजी लिमिटेड, ठीक है, जिसे हम कोफोर्गा के नाम से अब जानते हैं। मतलब उसका आप बोल सकते हो कि डीमर्जर हुआ है उस कंपनी के साथ, या नाम बदला गया, ऐसा भी आप बोल के चल सकते हो। तो इस कंपनी के बारे में अभी आप पूरी डिटेल निकाल सकते हो। अब चलिए सेवन्थ कंपनी के ऊपर चलते हैं।
हैं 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 हैं।
M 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 M.
मात्र तीन सौ सात रुपये का, बावन बिग का हाई पंद्रह सौ अस्सी रुपये का, ठीक है। लास्ट एक साल के परफॉर्मेंस की अगर मैं बात करता हूँ तीन सौ परसेंट का रिटर्न, ठीक है। और ओवरऑल का परफॉर्मेंस देखेंगे तो कंपनी मार्केट में है ना सितंबर से आई है। रूट मोबाइल और हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजी, ये कंपनियां दोस्तों मार्केट में एक ही महीने में लॉन्च हुई थी और दोनों ही कंपनी ने दोस्तों अपने शेयर होल्डर को बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस दिया है। तो जरूर दोस्तों इन सभी कंपनियों को, मैंने जितना अभी सात कंपनी बताना, इनको बिल्कुल भी इग्नोर मत करिएगा, ठीक है। अब इनसे दस गुना ज़्यादा ये बाकी की तीन से चार कंपनी देखने को आप लोगों को मिलेगी। दिखाता हूँ, बहुत ही इंटरेस्टिंग है, ठीक है। इनका डिविडेंड देने का पैटर्न बहुत अलग है, बोनस देने का पैटर्न बहुत अलग है, स्प्लिट देने का पैटर्न बहुत अलग है, बायबैक देने का पैटर्न बहुत अलग है। मतलब अगर आप एक SHARE भी ले लोगे ना दोस्तों, तो आप कभी उस SHARE से उम्मीद नहीं लगाओगे कि मुझे प्रॉफिट SHARE देगा, क्योंकि कंपनी बोनस देगी, स्प्लिट देगी, डिविडेंड देगी और बायबैक देगी। आप इतने सारे इवेंट में इतना सारा खुश हो जाओगे कि आप लोगों को वैसे ही पैसा बहुत सारा मिल जाएगा, ठीक है। लास्ट एक साल का परफॉर्मेंस देखिए इस कंपनी का, पैंसठ परसेंट की तेजी, और ओवरऑल का परफॉर्मेंस देखेंगे तो लगभग दोस्तों तेरह हज़ार दो सौ पचास परसेंट मान सकते हो, तेरह हज़ार दो सौ पचास परसेंट का मूवमेंट अभी तक इस कंपनी में अपने इतिहास में किया है। करीबन कंपनी है ना उन्नीस सौ निन्यानवे से आई हुई है। तो ज़रूर दोस्तों आप यहाँ पर इन्फोसिस लिमिटेड को अपनी फोकस में रख के चल सकते हो। बावन बिग का लो जो आपको देखने को मिलेगा दो सौ उनसठ रुपये पे, बावन बिग का हाई दो सौ नवासी रुपये पच्चीस पैसे पे। लास्ट एक साल का अगर आप परफॉर्मेंस देखेंगे तो एक सौ आठ परसेंट का रिटर्न, हाँ, और ओवरऑल का परफॉर्मेंस देखेंगे तो लगभग कंपनी ने चार हज़ार परसेंट का यहाँ पर रिटर्न दिया है। और इसको अगर आप दस गुना या बीस गुना भी मानोगे ना तो कम है, यहाँ पर दस या बीस गुना भी लगा लोगे ना तो वो भी कम देखने को मिलेगा। क्यों? क्योंकि दोस्तों कंपनी ने इतना बोनस दिया है, इतना स्प्लिट दिया है, इतना इतना डिविडेंड दिया है, इतना बायबैक दिया है। अगर ये कुछ भी इवेंट कंपनी अपने इतिहास में नहीं करती, खाली बोनस दे, वो खाली डिविडेंड देने के अलावा, तो ये कंपनी आज एम आर एफ टायर जो स्टॉक है ना उसके भी ऊपर खड़ी होती, ठीक है। ये इसकी हिस्ट्री है, इसकी हिस्ट्री जानोगे ना तो आप लोगों के रोंगटे खड़े हो जाएंगे दोस्तों, ठीक है। तो ज़रूर विप्रो लिमिटेड को फोकस में रखिएगा।
है एक हज़ार दो रुपये का, बावन बिक का हाई सत्ताईस सौ तिरानवे रुपये का देखने को मिल रहा है। लास्ट एक साल का परफॉर्मेंस देखेंगे तो लगभग एक सौ चौहत्तर परसेंट का रिटर्न, ठीक है। और ओवरऑल का परफॉर्मेंस देखेंगे तो दोस्तों पंद्रह सौ छियानवे, पंद्रह सौ पंचानवे परसेंट का रिटर्न जो कंपनी मार्केट में दो हज़ार सात से आई हुई है, ठीक है। तो माइंडट्री लिमिटेड को भी इन सभी कंपनियों के साथ फोकस में रखिएगा। यह आप लोगों के लिए दसवीं कंपनी और अभी जो इनके सबकी लीडर है वो तो मार्केट की रह गई है, वो भी आप दिखा देता हूँ। बावन बिक का हाई है, आप देखिए लगभग चौंतीस सौ मान सकते हो, बावन बिक का लो इक्कीस सौ पच्चीस रुपये देखने को मिल रहा है। लास्ट एक साल का अगर परफॉर्मेंस देखेंगे स्टॉक का तिरतालीस से चौवालीस परसेंट का रिटर्न, ठीक है। और ओवरऑल का परफॉर्मेंस देखेंगे तो लगभग पच्चीस सौ से पच्चीस सौ पचास परसेंट तक का रिटर्न, ठीक है। तो ये जो ग्यारह की ग्यारह कंपनी मैंने आप लोगों को अपडेट किया ना दोस्तों, तो ज़रूर इन कंपनियों में आप लोग इन्वेस्टमेंट कर दीजिए और कहीं ध्यान लगाने का आप लोगों को ज़रूरत नहीं है, ठीक है। इन ग्यारह कंपनी में अगर आप लोगों ने इन्वेस्टमेंट कर दिया ना तो यहाँ से छः महीने, एक साल, दो साल और या पाँच साल, इतने टाइम फ्रेम में आप लोगों को बहुत पैसा बनेगा, ठीक है। आज आप देख रहे होंगे मार्केट कंसोलिडेट कर रहा है कितना, पंद्रह हज़ार पाँच सौ से लेकर सोलह हज़ार के बीच में। जैसे सोलह हज़ार मान लीजिए छः महीने में क्रॉस होगा, कभी ना कभी तो होगा, ठीक है। साल भर में अगर मान लीजिए सोलह हज़ार पाँच सौ क्रॉस होता है, पाँच साल में मार्केट अगर मान लीजिए अठारह हज़ार या बीस हज़ार क्रॉस होता है, तो ये कंपनियाँ कहाँ जाएगी? मार्केट जीरो तो होने वाला बिल्कुल नहीं है, ठीक है, ना ही ये कंपनी, क्योंकि एक भी कंपनी ऐसी नहीं है जिनके अंदर आप लोगों को कुछ भी कुछ गड़बड़ मिल जाए, ठीक है। हाँ, थोड़ा-थोड़ा कंपनियों पे डेट है, वो कंपनी भी आप लोगों को सब क्लियर करते देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ज़रूर इन ग्यारह कंपनी पे आप फोकस कर सकते हो लॉन्ग टर्म के लिए, ये आप लोगों के लिए बेस्ट पोर्टफोलियो बन सकता है, ठीक है। तो ज़रूर इन पे फोकस करके चलेगा। अगर इनसे रिलेटेड ही कुछ दिक्कत आती है आप लोगों को दोस्तों, तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो, हम आपकी कमेंट का प्रॉपर तरीके से रिप्लाई भी देंगे, ठीक है। तो चलिए अब हम इस वीडियो को क्लोज करते हैं। तो थैंक यू दोस्तों।